राजधानी Raipur अब स्वच्छता की ओर अग्रसर होती जा रही है। उसी को ध्यान में रखते हुए नगर निगम ने खुले में शौच मूत्र करते और सड़कों पर गंदगी फैलाने वालों पर अब चालान काट रही है। नगर निगम का उद्देश्य लोगों को स्वच्छता की ओर जागरूक करना है, जिसके लिए यह अभियान चलाया जा रहा है।
राजधानी Raipur में अगर खुले में शौच का ख्याल आए तो रुक जाए। नगर निगम ने पूरी गंभीरता के साथ राजधानी के चप्पे चप्पे पर अभियान चला रखा है। Raipur नगर निगम ने स्वच्छ भारत मिशन का जिम्मा अपने अधिकारियों को दे रखा है। स्वच्छता अभियान का जिम्मा संभाल रहे निगम के कार्यपालन अभियंता हरेंद्र साहू ने बताया कि निगम के द्वारा लगातार कार्रवाई चलाई जा रही है। गत वर्ष से ही निगम की तरफ से तीन प्रकार की गंदगी, जिसमें खुले में शौच, खुले में मूत्र और कचरा फेंकना पूरी तरह से प्रतिबंधित है। साइट बेयर्स मैनेजमेंट के तहत यह एक दंडनीय अपराध है। इसके लिए मेयर इन काउंसिलिंग से एक अधिसूचना जारी किया गया है। इसके तहत खुले में यदि कोई व्यक्ति शौच करता है तो पहली बार उसे पचास रुपए जुर्माना लगेगा। वहीं दूसरा बार पकड़ा जाता है तो सौ रुपए, तीसरी बार उससे पाँच सौ रुपए का जुर्माना लिए जाने का प्रावधान है। इसी प्रकार खुले में मूत्र के लिए भी पचास, सौ, दो सौ का जुर्माना लिया जाता है। वहीं कचरा फेंकने पर भी नियमानुसार कार्रवाई की भी जाती है। यदि चार महीनों के आंकड़े पर गौर किया जाए तो लगभग ग्यारह हजार प्रकरणों पर कार्रवाई की जा चुकी है, जिसमें ढाई लाख का जुर्माना भी वसूला गया है। इसी प्रकार खुले में शौच की बात करें तो लगभग 250 प्रकरणों पर निगम ने कार्रवाई करके बाईस सौ रुपए का जुर्माना काटा है। स्वच्छता सर्वेक्षण 2019 का कार्य नए साल में करना है, जिसके लिए सभी जोन अधिकारियों को इसके लिए मुख्य रूप से जिम्मेदारी दी गई है। साथ ही इस अभियान को पूरा करने के लिए वार्ड प्रभारी नियुक्त किया गया है, जो वार्डों का भ्रमण कर कमियों को दूर करने का काम करते हैं।
खुले में अगर कोई आदमी शौच करता है तो पहली बार उससे पचास रुपये का जुर्माना लिया जाता है। अगर वही आदमी उस कार्य को दूसरी बार भी करता है तो उसे सौ रुपये और अगर तीसरी बार अगर वो पकड़ा जाता है तो पाँच सौ रुपये जुर्माना का प्रावधान है। इसी प्रकार से खुले में मूत्र के लिए भी पचास, सौ और पाँच सौ रुपये का जुर्माना है। और जो कचरा फेंकते हैं, जो गंदगी फैलाते हैं, उनके खिलाफ भी इसी प्रकार की कार्रवाई की जाती है। देखिए, ये प्रक्रिया जो है लगभग डेढ़ सालों से चल रही है, लेकिन पिछले चार महीने के अगर मैं आपको आंकड़े बताऊँ तो लगभग ग्यारह हज़ार प्रकरणों पे हम लोग खुले में जो कचरा डालते हैं उसके खिलाफ कार्रवाई किया हुआ है और उसके तहत लगभग ढाई लाख रुपए का हमने जुर्माना वसूला है। इसी प्रकार से खुले में शौच के जो प्रकरण की अगर हम बात करें तो लगभग 250 प्रकरणों पर हमने कार्रवाई करके बाईस सौ रुपये का जुर्माना काटा है और खुले में यूरिनेशन के लिए एक हज़ार प्रकरण पे नौ हज़ार पाँच सौ रुपये का जुर्माना काटा है।
गंदगी से कई प्रकार की बीमारियां होती हैं, जिनसे बचा जा सकता, जिसके लिए स्वच्छता को अपनाने के लिए आम जनता को खुद जागरूक होना पड़ेगा।
Desh TV के लिए कैमरामैन ऋषि नेताम के साथ रीचा सहाय की रिपोर्ट।
ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। न्यूली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को दबाएँ। Desh TV, we report, you decide.